नमस्कार मेरे इस यूट्यूब चनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है अभिनंदन है आज मैं आपको वस्त्र विज्ञान और परिधान के बारे में बताऊंगी आप बार-बार मुझसे पूछ रहे थे कि मैडम टेक्स्टाइल पढ़ा दीजिए तो अब बेटे इसका ज टॉपिक है और आपको पता होना चाहिए कौन सा वस्त्र सीला है कौन सा वस्त्र बिना सीला हुआ है तो डिटेल्स में आपको बता दूंगी बाद में आज मैं बताती हूं आपको वस्त्रोत पादक रेशों का वरगी करन वस्त्र क्या होता है अब सब जानते हो वस्त्र से ह हमारा क्या नातरिस्ता हम सब समझते हैं है ना वस्त्र कैसे बनता यह अपने को पता है क्योंकि रेशा जो है रेशा जिसको फाइबर बोलते अंग्रेजी में वह वस्त्र उत्पादन की मूल इकाई है बेसिक यूनिट है आधार है उसका क्योंकि बिनारेश है का तो बनेगा नहीं धागा और बिना धागय का वस्त्र नहीं बनेगा तो अगर कभी भी पूछा जाए को क्विश्टन में कि वस्त्र बनाने की सबसे मूल भूति काई क्या है तो आपका एंसर होना चाहिए रेशा अंग्रेजीम होगा फाइवर और कई सारे रेशों को मिला करके बट करक धागय का निर्मान होता है और उन धागों से फिर बुनाई की प्रक्रिया के द्वारा हम वस्त्र को बनाते हैं तो आज हम उन्हीं रेशों के बारे में चर्चा करते हैं जिन से हमारा वस्त्रों का निर्मान होता है और यह बहुत इंपोर्टेंट है टॉपिक है सब के तो आपका तो इसमें से एक दो चार कोशन तो अपका आते हैं क्योंकि सब का जो आधार है वस्तरोत पादक रेशों का बर्गी करण ही है आज मैं आपको इसी के बारे में क्लासिफिकेशन आउफ टेक्स्टाइल फायबर्स के बारे में बताऊंगी जिस जो की आप ध्यान से सुनना और इसी में इंपॉर्टेंट चीज़ होगी जो आपको एक्जामनेशन पॉइंट और वीउ से भी इंपॉर्टेंट होगा तो प्यारे बच्चों ये बस्तरोत पादक रेसों का अगर वर्गी करन कीया गया है तो इसके मुख्य 2 वर्गी करन है प्राकिरतिक में चले जाओ हमको रटना नहीं है पहले भी बता रहे हैं आप सडय से बनता है वास्र का चो प्राथमिक यूनिट है प्राइमरी यूनिट है आधारी एकाई है ऊंक्या है वह वह देखते हैं कि प्राकिरतिक रेशा और दूसरा है कुण सा क्रित्रिम् रेशय। आफ यह बताओ कि सबसे पहले कौन सी रेशय कुदपत्ति हुई थी जब मानो जंगलों में रहता था जब हमारी सब्वेता काविकास नहीं हुआ था आज अब सब्वेता का बसरत है ठीक है प्राकृतिक मतलब जो चीज़ हमें प्रकृति से प्राप्त होती है जो चीज़ हमें नेचर से प्राप्त होती है वो कहलाता है प्राकृतिक रेशा किते भाग में बटा गया दो भाग में कौन सा भाग रहा पहला प्राकृतिक रेशा दूसरा हुआ कृत्रिम क्रित्रिम किसों कहते हैं आर्टिफीसियल क्रित्रिम नहीं कहते हैं क्रित्रिम बनावट कर रहें क्रित्रिम हसी है तो क्रित्रिम रेशा है ना क्रित्रिम रेशा जिसको हम कहते हैं अंग्रेजी में आर्टिफीसियल समझ गया बात को इसको किते भागों बाटा गया दो भागों में पहला प्राकृतिक दूसरा कृत्रिम प्राकृतिक मतलब जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती है जो हमें नेचर से मिलती है जो हमें पेड़ पोधे से मिलते हैं जो हमें जानवरों से मिलते हैं जो हमें पदा संख्या है भारत की अभीश्व की और चीछ समय सूखा हो गया या बाढ दिमाग में आया कि बाई जितनी जंशंक्या बढ़ रही है अगर प्राकृतिक बिपदाएं आ जाती हैं उतना उत्पादन का पासका नहीं होता है या प्राकृतिक रेसों के लिए जो चीज़े चाहिए उतना उन नहीं मिलता है या उतना रेसम नहीं मिलता है तो अपने तन को कैसे ढखें क्यों कि वस्रू तो हमारा क्या है रात में का वर सकता है ना रोटी कपड़ा और मकान दूसरे नमबर का है ना पहला तो रोटी दूसरा है कपड़ा तिसरा है मकान और रोटी खाये बीना तुम रह सकते हैं गंटा दो गंटा कपड़े बीना रह सकते हैं क्या कपड़ा से तो हमारा नाता रिस्ता जन जन यह जिर्ट विश्टर पर जाओ तो कपडा चाहिए सर्दी का मौसम है तो कपड़ा चाहिए m लेकिन हम क्या पहनते हैं इस पर सब की नजर जाती है unlikely तो प्राकृतिक रेष इसकी बता रही थी फिर आ गया पकृत्रिम्रेस hearts ठीक है अब एक प्राकृतिक रेशा को भी बाटा गया कितने भाग में तीन भाग में प्राकृतिक रेशा को बाटा गया तीन भाग में एक होई बानस्पतिक या बनस्पतिज बानस्पतिक या बनस्पतिज मतलब जो वन से प्राप्त हुआ है जो बनस्पति जगत से प्राप हुआ है ठीक है इतना समझ मागया प्राकृतिक रेसा cricket रेसा प्राकृतिक नहीं By तीन है बानसपतिक प्रां ना है कि और यह देखो कृतनी में मान।्सलेसइस या रशायनिक मान।कृत जिसको पहले-पहले व्यकति निंदाया हैं सबसे पहले जिस व्यक्तिन year तो मानो क्रुच रेशा काहलाया और सबसे पहले जो रेशा बना ऊपकाहलाय री कौण्सा बनाया और रीय। और रेवन कई विधी से बनाए गए जैसे तो उन विध्यों के अधार पर उन केमिकल्स के अधार पर इसका वर्गी करन किया गया मालों कृत में रेवन में कुण हुआ नाइट्रोसेलूलोल विश्कोस अक्युप्रामोनियम अब देखते संसलेशी त्यारासाइनिक संसलेशी का निर्मान करो जिससे की लोगों की पूर्टी हो सके लोगों की वस्त्र संबंदी जो आवशक्ता है उसकी पूर्टी किया जा सके इसके लिए संसलेशी त्यारासाइनिक रेशा बनाया गया और इसके अंतरगत कौन-कौन से रेशा आते हैं सबसे पहला रेशा बना नाइल संसलेशी तरेशा अगर प्रश्ण में आये सबसे पहला संसलेशी तरेशा का नाम लिखी है बहुत सारे आएंगे आपका इंसर होगा नायलॉन ठीक है इसके बाद डेक्रॉण जफ्रॉण और लॉण क्रेश लॉण टेरिलिन डेरवन सारन फाइबर ग्लास इतने सारे प्रकार कि बरतमान मेरे से तयार किये गए हैं केमिकल का उप्योग करके कोल तार का उप्योग करके कि गीनना मुश्किल है आप बजार चले जाओ और जब वो कपड़े दिखाते हैं मैडम यह ले लो वो ले लो आप कन्फ् हो जाओगे कि कौन सा खरीदे कौन सा नहीं खरीदे है कि संसले से जिसको हम अंग्रेजी में सिंथेटिक बोलते हैं सिंथेटिक फाइबर या केमिकल फाइबर समझा के बात को तो इसके कितने सारे हो गए जब बनना शुरू हुआ तो यह चुकी मसीन में बन रहा है लोग उसको बना रहे हैं तो खुब बनाते गए जितना चाह उतना बनाओ तो उसमें नाइलोन बन गया डिक्रोन बन गया और बन गया ग्लास फाइबर है ना टेरिलीन डरवन सारन और दुनिया भर कर आज बरतमान में इतने प्रकार के सिंथेटिक फाइबर से जिसको कि आप गि बनाइज में आते हैं ना अब क्रित्रिम में आते हैं और ना बनस्पति में अते हैं अलग आप कि उनकी प्रक्रति में उसको भी इसमें उसको्टरकों को बाटा गया एक है परिवर्तित, दूसरा है मिस्रित, तीसरा है विसिस्ट बाल रेसे, कौन-कौन से है परिवर्तित, दूसरा है मिस्रित, तीसरा है आपका विसिस्ट बाल रेसे, अब यह देखो विसिस्ट बाल रेसे, किसे मिलेंगे, यह आपके प्रानिज रेसे में भी आएंगे, है न लेकिन यह विस्ट है क्योंकि अंगर vidéo सब्सक्राइब हर जग हुआ यह नहीं मिलता है विकुणा डिसे विपने से हर जगह नहीं मिलता है लामा हर जगह है ईसलिए स्कौकि विस्टि बाल रेशे नाम दिया गया लेकिन अगर वस्त पादक бой रेशयों का बक्या प्रकार में बर्गी किरित किया गया है तो आपका दो ही आएगा एक प्राकरतिक रेश हो और दूसरा आएगा एक कृत्रेश हो इसको अगर हम दिवाइट करते हैं है यहां बीज वाला रेषा, दोसरा है तन्य वाला रेषा, तीसरा है पत्ते वाला रेषा, समझा गई बात, बीज वाले रेषे, तन्य वाले रेषे और पत्ते वाले रेषे, राइट, अब बीज वाले रेषे, बीज वाले रेषे मतलब क्या होता है, किसको कहेंगे बीज वाले पर रेसे लपेटे गए हों जिसके बीज के चारों त्रफ रेसे लिप्टे हुए हों कि इसलिए कपाश रेसे लिए को बीज का बाल कहते हैं बीज का बाल अगर प्रश्ण में आये को तो आपका उत्तर होगा कौन सा कपास ठीक है अब बीजवाले रेसे हैं कपास और कापोग लेकिन बीजवाग का बाल अगर पूछा जाएगा तो आपका एंसर होगा कपास अब देखो तन्यवाले रेसे तन्यवाले रेसे मतलब है जिसके तनों से रेशे प्राप्त किये जाते हैं, तनों को गला करके, सडा करके, किसी भी तरह से, हाना, इनको अलग करके, इनके तने से जो रेशे प्राप्त होते हैं, तने वाले रेशे खालाते हैं, इसमें कौन सा है, लीनन, क्वाइर, जूट, सान, हैम, और मनीला, समझ ग बात को कौन से रेसे जो तनी से प्राप्त होते हैं कौन से प्राप्त हुए लीनन कौयर जूट सन हैं और मनीला और तीसरा बाद डिवाइट क्या गया है वह पत्ते वाले रेसे मतलब जिसके पत्तों से रेसे प्राप्त किये जाते हैं इसमें दो हो गया एक पीना हो गया और होग अधार में रहता है इसे प्राप्त होता होता है है अभी आपको दिमाग के दिमाग में उठता है और जो मैं भी आपको हाथ-वाथ सा है अगर यह प्रश्ण आ जाए कि बनस्पती जगत में जितने भी रेसे प्राप्त किये जाते हैं उन्हें से सर्वस्रेश्ट रेसा कौन सा है तो आपके पास तो बहुत सार है कपास कापो खेम पनीला जूट सान लीनन फॉयर सिसल पीना इतना सारा चीज़ है आप से क्यों है कोई सा भी ऐसा घर नहीं है कोई सा भी ऐसा व्यक्ति नहीं है विश्व का जहां पर की कपास से बने सूती वस्त्रों का उप्योंग ना किया जाता हो हर जगा रसोवी घर से लेकर के विस्तर से लेकर के पहनने से लेकर के ओढ़ने का वस्त्र कपास के रेशों से तयार किया जाते हैं जिसको हम कहते हैं सूती वस्तर और सूती वस्तर है सर्वस्रेश्ट वस्तर है वालस्पतिक जगत में जिसको हम कपास के रेशा को विश्व व्यापी रेशा कहते हैं क्योंकि इसका उपियोग चाहे गरीब हो अमीर हो मध्यम स्रेनीका हो बालक को बूड़ा हो जबान हो सभी इसका उपयोग करते है पूरे संपुर्ण विस्म में इसकी जदा उपयोग किया जाता है और यह पा अच्छा होता है तो यह देखो आपके भानस्पती आप प्रानी जगत से प्राज किया जाता है प्राणी बतला जिसमें जिवजन्तु जो तो जीव जन्तु में कौन है बेड़ है बकरी है अभिमनी बताया नहीं है देखो अंगोरा लामा अलपाका विक्यूना दुनिया भरका है खरगोस इनके खास करके जो बेड़ों के बालों से जो हमें रेसे प्राप्थ होते हैं उनसे उनी वस्तर बनता है तो इनका डिविजन क्या हुआ उन में हुआ दिख रहा है आपको उन बनाए गया है और दूसरा है रेसम किसे मिलता है रेसम के कीड़ों से और रेसम के कीड़े जो होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं और जिस पर रेसम पालन की प्रक्रिया होती है रेसम के कीड़ों के पालने की प्रक्रिया कहलाती वह आपको पता होगा यह पूछा जा सकता है उसको हम क्या बोलते हैं जहां जिस विदी से जिसमें रेसम की कीड़ों को पाला पाला जाता है उसको क्या घते तो सेरी कलचर क्या बोलता है इसको हम सेरी कलचर रेसम और रेसम से जो बने वस्तर होते हैं ठीक है ना जो आपके सिल्क वॉर्म है उसके कोकून ये कोकून होता है कोकून के अंदर कीड़ा होता है यही से निकलता है, इसके लार से निकलते जाता है, और फिर यह रेसे करूप में लिपटता लिपटता चला जाता है, जो मैं आपको रेसम पढ़ाओंगी, तब डिटियल बताओंगी, अभी कन्फूज हो जागो, अभी इतना ही समझो, तो यह कोकुन को मार करके, उसके उपर जो यह रेसा है, है न, यह रेसा कहलाता है, रेसम, और रेसम का रेसा, क्या होता है, बहुत सुन्दर, अत्यनत बारिक, खुब लंबा, अग्रत प्रस्निय आया, कि बानस्पति की रेसों में से सबसे लंबा रेसा कौन सा है, सबसे सुन्दर, सबसे चिकना, सबसे महिन रेस ने समय समझमा गया उन जानवरों के हैं बाल होते हैं बाल से उनके उनके प्राफ किये जाते हैं जिसे उनिवस्षर बनते हैं और यह काफी गरम होते हैं सर्दियों में पहने जाते हैं अब खनीज लबन खनी आपको कि खनीज से कैसे मैंडम रेशा बनेगा बनता है बेटा एक जामपल बताते हो देखो सोना चांदी एसवेस्टस इनसे रेशे निकाले जाते हैं बिसेस प्रक्रिया के द्वारा और उनको पिगला करके बारिक तार में परिवर्टित कर दिया जाता है तो सोना चांदी के तारों से जड़े अत्यंत सुंदर बस्त्र बनारस्ची साडी का नाम सुना आपने देखा भी है शाधी ब्याह में चढ़ता झुक्त भी तो अब तो थोड़ो बहुत महंगे हो गये विए क्योंकि सोना ही जैंपचासजार के पार हो गये तो फिर बहुत है इस की प्रक्रिया कोई बस्त्र बनाता है बहुत भूखा होगा तो पहले भी देखतो देखते हो कि बनारसी साडी में जो सोने चांदी के तार जड़े होते थे कलाकार वस्त्र बुनने वाला कलाकार सोने चांदी के बारिक बारिक तार बनाते थे और जब बुनाई करते थे वस्त्रों की तब उसमें जड़ देते थे ऐसे भी राजा महराजा सामन्त इनके वस्त्र सोने चांदी के तारों से जड़े होते थे ठीक है तो सोना और चांदी चांदी को भी पिगला करके और सोना को भी पिगला करके उनके तारों से वस्त्र को जड़ा जाता था डिकोरिशन किया जाता था सजावट किया जाता था फूल वस्तर से नहीं बनते थे उनमें सजावट कर रिफ में इसका उप्यों किया जाता था ठीक है अब आगे एस्वेस्टस एक ऐसा रेशा है जो ना तो आक से जलता है ना पानी से गलता है ना इसको नमी एफेक्ट कर पाती है ना इस पर जंग लगता है इससे भी वस्तर बनाए जाते हैं जो खास करके केमिकल लेबॉरेटरी में प्रयुक्साला में एस्वेस्टस का ज्यादा उप्यों किया जाता है इस परकार से प्राकृतिक रेशों के बर्गीकरन आपको समझ बागया क्रित्रिम रेशों का बर्गीकरन समझ बागया अब मैं यह बताती हूं वो यह कि अगर क्रित्रिम रेशा है क्रित्रिम रेशा को एक तो उस कर दिकरी में अगर किशी परकार का परिस्ज दे दिया जाय 5 कि शन्रक्शना में परिवर्तन आ जाता है जैसे मालो की औरर लोंन और लोन को इस तरह से उसका परिश्जा कर दिया जाता है उसके जो क्वैलिटी होती है उनकी तरह दिखने लगती है तो आगर यह करता हूं और आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी है और मैं इसे संबंदित परश्न दूंगी जो भी मैंने आपको वीडियो में बताया है मैं चाहते हूं आपको multiple choice question देने के लिए क्योंकि इससे थोड़ा आपका दिमाग के दरवाजा खुलेगा अन्य था मैं तो आपको explain कर दूँगे अभी भी मैं explain किया है आगे भी मैं explain कर दूँगी ठीक है तो एक बार तो मैं आपको multiple choice question दे दूँगी जिसको आप थोड़ा सा इस वीडियो को देखोगे और आप समझोगे उसका उत्तर दोगे सारे प्रस्णों का उत्तर इसी के इर्दिगर्द गुमता हुआ मिलेगा बाहर से कहीं से हम question नहीं देंगे ठीक है अच्छा यह सहर है और यह जादू ही रेसा कियूं कहा जाता है recos the bricks किसको कहते है तो range ल का इसको कहते हैं ये सारी चीज़े मैं आपको बता रही हूं आगे भी बता दूँगी तो अगर ही वीड़ियो आपको अच्छी लगती है तो अगार इक्पर इस देंजिब करें क झाल झाल